केंद्रीय रक्षा मंत्री rajnathsingh ने सीएसआर कॉन्क्लेव के अंतर्गत आयोजित एक सम्मेलन को संबोधित किया। इस अवसर पर उन्होंने सीएसआर के अंतर्गत उपस्थित कंपनी व संगठन प्रतिनिधियों को उनके सहयोग के लिए धन्यवाद ज्ञापन किया और कहा कि यह कार्यक्रम देश के उन वीरों को समर्पित है जिन्होंने हमारे जीवन के लिए अपना जीवन बलिदान किया है। भारत देश के सैनिकों ने मुस्तैदी के साथ सभी मुसीबतों का सामना किया है और इस दौरान कई बार सैनिकों को सर्वोच्च बलिदान देना पड़ा है। कई बार यह सैनिक परिवार के लिए अकेले उपार्जक होते हैं, इसलिए इन बलिदानियों के परिवार का सहयोग हमारी जिम्मेदारी है।
मुझे बताया गया कि हमारे पूर्व सैनिकों, वीर नारियों और उनके आश्रितों के कल्याण के लिए आप सभी ने बड़ी उदारतापूर्वक कंट्रीब्यूट किया है और आप लोगों के सहयोग के लिए मैं अपनी तरफ से और अपने मंत्रालय की तरफ से विशेष रूप से आभार व्यक्त करता हूं। और आप जितने ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पर उपस्थित हैं उनमें से कई के रिप्रेजेंटेटिव से तो हमारी मुलाकात, अ, अक्सर होती भी रहती है। और जहाँ आज हमारा देश जिस गति से तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है उसमें मैं मानता हूं कि निश्चित रूप से आप लोगों का ही एक मेजर कंट्रीब्यूशन है। और नेशन बिल्डिंग में आप लोगों की भागीदारी बढ़े, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से राष्ट्र और तरक्की करे और डिफेंस प्रोडक्शन सेक्टर में आप लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़े, इन सब मुद्दों पर तो हम और आप मिलते रहते हैं, चर्चा भी करते रहते हैं, पर आज की जो यह गैदरिंग है वह कुछ मायनों में खास है। आज का यह कॉन्क्लेव उन लोगों के लिए कुछ करने के उद्देश्य से है जो हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं, देश के लिए जो बहुत कुछ करते हैं। आज का यह कार्यक्रम हमारे उन वीरों को समर्पित है जिनके त्याग और बलिदान की वजह से हमारा देश हर तरफ से पूरी तरह से सिक्योर है। और आज का यह कार्यक्रम हमारे उन वीरों को समर्पित है जिन्होंने हमारे जीवन के लिए अपना जीवन बलिदान किया है। साथियों, आज़ादी के बाद से ही हमारी सेना के वीर जवानों ने किन-किन हालातों का सामना करते हुए इस भारत देश को सुरक्षित रखा है, उसका पूरा वर्णन तो करना यह कठिन है। चाहे भारत की अखंडता हो अथवा भारत की संप्रभुता की रक्षा का प्रश्न हो, इसमें जितने भी युद्ध हम लड़े या उसमें जीत हासिल करनी हो या फिर सीमा पार से ही आतंकी गतिविधियों का मुकाबला करना हो, हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने बड़ी मुस्तैदी के साथ सभी चैलेंजेस का मुंहतोड़ जवाब दिया है। और आप सभी अवगत हैं कि इस दौरान हमारे बहुत सारे वीरों ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है और कई सैनिक शारीरिक रूप से अक्षम भी हुए हैं।
इनमें से अनेक सैनिक तो ऐसे होते हैं जो अपने परिवार में एकमात्र कर्ता धर्ता होते हैं। परिवार की पूरी ज़िम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर होती है। ऐसे में हेड ऑफ़ the family की मृत्यु या उसके शारीरिक रूप से अक्षम होने पर उनके परिजनों पर क्या गुजरती होगी, उसका अनुमान लगाना भी यह बहुत ही कठिन है। इसलिए हमारा पूरा दायित्व बनता है कि हम उन सैनिकों और उनके परिजनों की पूरी मदद करें। अपने कार्य के प्रति हमारे सैनिकों की निष्ठा और समर्पण या किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है, यह जग ज़ाहिर है। इसलिए जब लग, लगभग सिक्सटी थाउज़ेंड सैनिक रिटायर होते हैं तो मेरी नज़र में लगभग एक लाख बीस हज़ार कर्मठ और मेहनती हाथ और पैर समाज में वापस आते हैं। साथियों, मैं आप सभी का आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि आप अपना बहुमूल्य वक्त निकालकर सीएसआर कॉन्क्लेव में आप सब यहाँ पर उपस्थित हुए हैं और उन सभी संस्थाओं को धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने पिछले वर्ष अपना कीमती योगदान इस निधि में दिया है। मैं आज यहाँ उपस्थित सभी गणमान्य लोगों से अपील करूँगा कि वह इस कॉन्क्लेव में सदैव सहभागी बने और औरों को भी इसमें शामिल होने के लिए प्रेरित करें।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।